Good afternoon to everyone, बच्चो, लास्ट लेक्चर में हम लोगोंने चेप्टर थ्री दीन निकला में छोटे इकी मात्रा याने की रस्वई की मात्रा पड़ी और हम लोगों ने ऐसे नोटबुक में सभी व्यंजन में इरस्वई की मात्रा लगा कर क्या उच्चारण होता है वो भी रीड कर लिया है आज हम लोग फिर से ये मात्रा रीड करेंगे देखो मैं बोल रही हूँ बाद में आप लोगों को बोलना है और एक एक अक्सर पर आप लोगों को भी पैंसिल रखना है एसे की बोलो की खी खी गी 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 ची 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 जी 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 टी ठी ठी डी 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 आनी आनी ती थी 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 दी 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 नी नी पी पी फी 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 बी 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 मी, यी, यी, री, री, ली, ली, वी, वी, शी, शी, ख्षी, गी, गी, त्री, त्री, स्री, स्री देखो, व्यंजन में ये रस्वई का प्रयोग और हमें उचारण आ गया तो अभी हम लोग हमारे चेप्टर में जो दिया है पोएम वो हम लोग वन वन वर्ड रीड करेंगी सभी की पेंसिल वन वन वर्ड पर रहेगी जहां मैं पढ़ती हूँ वहां ही पेंसिल रहेगी दीन, दीन, निकोला, निकोला, रोवी, रोवी, आया, आया हमें आकी मात्रा तो पता ही है इसलिए आकी मात्रा जहां-जहां लगी है वहां हमें उच्चारन करना आना चाहिए Read करना आना चाहिए Second Line कीरन, कीरन, आ, आ Full Stoke, बलो, Full Stoke Kaamala, Khamala Khila, Khila Full Stoke, Full Stoke चीडिया, चीडिया, तिनका, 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 ला फुल स्टोप, फुल स्टोप लाकर, लाकर, अपना, अपना, घर, घर, बना, बना फुल स्टोप, फुल स्टोप, नदिया, नदिया, तट, तट, तक, तक, बह, बह, कर, कर, आ, आ फुल स्टोप, फुल स्टोप, सीवम, शीवम, आ, आ, गीटार, गीटार, बजा, बजा, फुल स्टोप, फुल स्टोप, ओके, तो, हिंदी में फुल स्टोप कैसा होता है, एसा, और गुजराती में कैसा होता है, फुल स्टोप, उनली डोट्स, तो ऐसे हमें ये विराम चिन का भी पता चला उसको अल्प विराम बोलते हैं क्या बोलते हैं? अल्प विराम याने कि जहां हम लोगों को थोड़ा रुकना पड़ता है वहां अल्प विराम लगाया जाता है तो हमें आगे के स्टांडर्ड में वो सभी विराम चिन का ग्नान पढ़ना आएगा लेकिन अभी हमें बस इतना याद रखना है कि फूल स्टोप ऐसा होता है अलफ विराम ऐसा होता है तो अभी हमारी नोटबूक में next ये सब भी वुचारन कर लिया बाद में हम लोग यहाँ शब्दार्थ लिखेंगे शब्दार्थ में कुन्सा शब्दा आया पहले दीन दीन को हम लोग क्या बलते है डे एसे वन शब्दार्थ थ्री टाइम हमें लिखना है यहाँ यहाँ दूस्तरा शुरू होगा कमला दूस्तरा सब्दार्थ है कमला को इंग्लीश में क्या बलते है लो टूस लोटस यहाँ फर्स्ट टाइम सेकन्ट टाइम थर्ड टाइम ओके फिर यहां दूसतरा शब्दार्थ, नदिया, नदिया को हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते है, रिवर, वन टाइम, सेकेंड टाइम, थोर्ड टाइम, यहां नया शब्दार्थ, रवी, रवी को इंग्लिश में क्या बोलते है, सुन, सन, यह वन टाइम, सेगन टाइम, थ्री टाइम, ओकी, तो यहां से हम नया शब्दार्थ शुरू करेंगे, चीडिया, चीडिया, चीडिया को इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं, बर्ड, वन टाइम, सेगन टाइम, थर्ड टाइम, फिर यहां नया, तट, तटकॉम लोग क्या बोलते हैं, बैंक, वन टाइम, सेगन टाइम, थर्ड टाइम, यहां आगे, कीरण, कीरण को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, रे, वन टाइम, सेगन टाइम, थर्ड टाइम, यहां तीन का, तीन का, को हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं, श्ट्रो, वन टाइम, सेगन टाइम, थर्ड टाइम, और एक बचा भी गिटार, गिटार को हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं, गिटार, वन टाइम, सेगन टाइम, थर्ड टाइम, तो एज़े हम लोग शब्दार्थ कंप्लिट करेंगे, और बाद में हमें ये सभी शब्दार स्पेलिंग के साथ याद रखना है, चलो बच्चो, तो आज इतना रखते हैं, कल फिर मिलेंगे, बाबाई